भारतियों को खादी के प्रोडक्ट्स से हमेशा ही लगाव रहा है। महत्मा गांधी से लेकर PM मोधी तक हर किसी ने खादी के प्रोडक्ट्स को खूब बढ़ावा दिया है। यही वज़य है कि खादी एवं ग्रामो द्योग आयोग यानि की KVIC ने नई दिल्ली के खादी इंडिया के फ्लैक्शिप शोरूम में बेबी प्रोडक्ट्स लॉंच किया है। इसका कॉटन फैब्रिक बेहद ही सॉफ्ट है और बच्चों के स्किन के प्रती समवेदन शील भी है। जिसकी वज़ा से बेबी के स्किन पर रैशिस नहीं पड़ेंगे और उन्हें स्किन इरिटेशन भी नहीं होगी। खादी के इन बेबी प्रोडक्ट्स को केंद्रिय मंत्री ने लॉंच किया है। साथ ही खादी का हैंडमेट पेपर यूज और थ्रो स्लिपर भी लॉंच किया जिसे भारत में पहली बार डेवलप किया गया है। आपको बता दें कि इस तरह के यूज और थ्रो स्लिपर्स को पहली बार देश में डिजाइन किया गया है। साथ ही ये पूरी तरह से इको फ्रेंडली और कॉस्ट इफेक्टिव भी है। बता दें कि स्लिपर्स को बनाने में हाज से बने पेपर का इस्तेमाल किया गया है, ये पूरी तरह से लकडी मुक्त है, स्लिपर्स को कॉटन जैसे नेचुरल फाइबर, फटे हुए पुराने कपड़ों और एग्रो वेश्ट से तयार किया गया है, इन स्लिपर्स का वजन इनका इस्तेमाल यात्रा व घर, होटल रूम्स, अस्पताल, पूजस्थल और लैब जैसे स्थानों पर बहुत अच्छा होए। आपको बता दें कि कॉटन बेबी वियर की एक पीस की कीमत समान रूप से 599 रुपए रखी गई है। की जा सकती है। गौर तलब है कि इस हफते MSME मंत्राले का प्रभार समालने वाले केंद्रिय मंत्री राणे ने एको फ्रेंडली और सस्टेनेबल प्रोड़क्स बनाने पर जोर दिया है। राणे ने कहा है कि एग्रेसिव मार्केटिंग से लोगों के बीच खादी प्रोड़क करें। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV9 डिजिटल। कि एग्रेसिव मार्केटिंग से लोगों के लिए सब्सक्राइब करें।